हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि सभी शानदार बिल्कुल ज़बरदस्त होंगे। तो 7 अगस्त बिहार पुलिस इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे का जो एग्जाम हुआ है उसका ये पेपर है। ऐसे तो ये पेपर हर जिला वाइज आपको देखने को मिल रहा है, तो बहुत सारे लोगों को जो है ये पेपर देखने को मिला होगा। तो आइए एक से लेकर और पूरा हंड्रेड तक का जो है क्वेश्चन का आंसर जानते हैं, पूरा डिटेल्ड में समझते हैं इसको क्या कैसे है, और आप जो है अपना स्कोर चेक कर पाएंगे इस तरह से। और साथ साथ जो है जिनका भी अपकमिंग एग्जामिनेशन है वे भी जो है इस बेसिस पे अपने तैयारी को जारी कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हम लोगों का ये है कि उन्नीस सौ अस्सी के दशक के प्रारंभ में सर्वोच्च न्यायालय के न्याय तक पहुंच बढ़ाने के लिए कौन सा तंत्र तैयार किया गया था? तो इसका जो आंसर होगा जनहित याचिका, ऑप्शन नंबर सी। अब आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन दो है, किसी भी देश के कानून बनाने का अंतिम अधिकार किसके पास होता है? तो संसद के पास होता है। थोड़ा सा हम लोग तेजी में चलेंगे क्योंकि सौ क्वेश्चन है, काफी लंबा वीडियो बन जाएगा। तो तीस, तीसरा क्वेश्चन है, वार्षिक वित्तीय विवरण संसद के दोनों सदनों के समक्ष कौन रखता है? तो ये राष्ट्रपति रखते हैं। चौथा क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक क्षेत्र में क्या शामिल है? तो ये आपके ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है कि सोवा रिग्पा क्या है? तो ये एक तरह की दवा है। ऑप्शन नंबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मार्च 2024 में देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे, ये आपको चला है कोलकाता में। गोलकीपर के रूप में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो सात का होगा ऑप्शन नंबर एक, हॉकी इंडिया बालाजी सिंह पुरस्कार। ठीक है, आठ नंबर क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कौन सा भूस्थायी उपग्रह है? तो ये आपका हो जाएगा हैंडसेट, ऑप्शन नंबर सी। नौ नौ नौवां नंबर क्वेश्चन है, सामा चकेवा बिहार का एक त्यौहार है, तो ये भाई बहन का त्यौहार है। ठीक है, दसवां नंबर क्वेश्चन है, ताजमहल का वास्तुकार, तो ये सभी को पता होगा, उस्ताद अमर लोहरी। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, बिंबिसार कहाँ के थे? राजगृह के थे। ये राजवैद्य जीविक के मतलब जो इनके दरबारी थे उनके बारे में पूछा गया है। अब बारह से चौदह तक जो है हिंदी का क्वेश्चन है, जो एक गद्य दिया गया है उसमें जवाब देना है। तो बारहवां का हो जाएगा ऑप्शन डी, तेरह का जो है आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, और चौदह का जो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। ये आपका गद्य से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग पढ़ के जवाब आराम से दे सकते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है, राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या के विषय में संवैधानिक प्रावधान क्या है? तो ये राज्य की विधान की सदस्य संख्या एक बटा तीन से अधिक नहीं हो सकती, ऑप्शन नंबर सी। सोलह नंबर क्वेश्चन दिया है कि संविधान सभा का संविधान सभा का चुनाव कब हुआ था? जुलाई उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन नंबर ए। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को कौन हटा सकता है? राष्ट्रपति हटा सकते हैं यदि दोनों सदन राय दे तो, ऑप्शन नंबर डी। अठारह का जो है, अठारह नंबर क्वेश्चन है कि पोप की आवाज किस गैस से आती है? हाइड्रोजन से आती है।
उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि अंडे की जर्दी कोलाइड आपको जो है इमल्सन कहा जाता है, ठीक। अब आयरन का एफई होता है, आपको भी पता है। अब जल में ऑक्सीजन का परमाणु संकरण अवस्था पूछा है तो वो हो जाएगा आपका S P three, option number C. बाईस नंबर जो है आपका हिंदी का क्वेश्चन है, यूरोप के स्केच पुस्तक के लेखक राजकुमार जी हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन जो है मिलान करने वाला है, इसमें जो है हिंदी का ये क्वेश्चन है, तो ये तेईस नंबर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आप इसको देख सकते हैं। चौबीस जो है निम्नलिखित में से कौन सा समास विग्रह है, तो इसमें सेना नायक का समास विग्रह सही है, गुरु दक्षिणा का सही है, ऋण मुक्त का सही है और राज्यसभा का जो है गलत है। राजा के लिए सभा नहीं, राजा का सभा होगा इसका, ठीक। तो चौबीस का एक। पच्चीस नंबर क्वेश्चन दिया है, कोशिका में स्थित तरल जैविक पदार्थ जीव द्रव का नाम किसने दिया था, तो ये आपको जेई पिकेज ने दिया था। छब्बीस नंबर क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा सरल स्थायी ऊतक पादप भाग को यांत्रिक शक्ति प्रदान करता है, तो ये ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा आपका। सत्ताईस का जो है ऑप्शन नंबर आपका जो है सी हो जाएगा, स्टार्च हो जाएगा। अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सोलह सौ पैंतालीस जो है कुल सदस्य थे आपको। सूचना का अधिकार 2005 में जो है ये इम्प्लीमेंट किया गया था। तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है आपका संयुक्त राष्ट्र द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज 2023 को घोषित किया गया है? सबसे ज्यादा मोटा अनाज इसी समय पैदा हुआ था। इकतीस नंबर लगभग सभी पादप कोशिकाओं में क्या अनुपस्थित होता है? ये आपका ऑप्शन नंबर बी बी हो जाएगा, तारकाय हो जाएगा। अब प्लेज्मोडियम किस प्रकार के जनन करते हैं? बहु विखंडन माने बहु विभाजन करते हैं, टूट टूट के और फिर अलग होके और फिर तैयार हो जाते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन भी जो है बायोलॉजी से आया है, इसका जो है आंसर डी हो जाएगा, जो आपके हाइड्रा में मुकुलन में पर्यावरण कारकों के कारण वांशिक उत्पन्न होता है। ठीक है, जो बड़ा बड़ा क्वेश्चन है उसको मैं शॉर्ट में लेकर चलने की कोशिश कर रहा हूँ। चौंतीस नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपका सी हो जाएगा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन हिंदी का है, इसमें बच्चा खेल रहा है, यह अपूर्ण वर्तमान काल हो जाएगा। स्वागत में सु जो है आपका उपसर्ग लगा हुआ है। इसमें सैंतीस में ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बिना सोचे विचार किया गया पर विश्वास करना अंधविश्वास कहा जाता है, अविश्वास नहीं कहा जाता है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है भांगर होना चाहिए, थोड़ा सा ये कंफ्यूज कर रहा है, आप लोग इसका जवाब दे सकते हैं। उनतालीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन डी होगा। चालीस नंबर क्वेश्चन जो है 2011 के जनगणना में भारत किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे ज्यादा था? बिहार का था, आपको भी पता है। और सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि में राजस्थान, और सबसे जनसंख्या में उत्तर प्रदेश और घनत्व में बिहार, इसको ध्यान रखना है, आगे पूछेगा ये। ये आपका गण शक्ति 2024 राजस्थान में किया गया है। बयालीस का आपको जो है ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा। तैंतालीस आपको लीची अनुसंधान भागलपुर में है। चौवालीस जो है आप चौवालीस का मुद्रा स्फीति हो जाएगा। पैंतालीस की बात करें तो पैंतालीस का पैंतालीस का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। छियालीस ऑप्शन बी, सैंतालीस ऑनेस्टी किसका एग्जाम्पल है? तो अब्स्ट्रैक्ट नाउन जो भाववाचक संज्ञा होता है उसका है। इसमें जो है ऑल मैन मस्ट डाई, इसमें ऑल जो है आपका एडजेक्टिव हो जाएगा, मतलब विशेषण हो जाएगा। पचास नंबर क्वेश्चन है, वह स्थान जहां शुक्राणु का अंड से सामना होता है वो आपका डिंबवाहिनी होती है। पूरा टेंथ और नाइन्थ का क्वेश्चन दिया गया है, अगर कोई टेंथ और नाइन्थ अच्छा से पढ़ा होगा आराम से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है।